रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध शुरू होने के बाद से गेहूँ देश विदेश में महत्वपूर्ण बना हुआ है। असल में ये दोनों देश दुनिया में के प्रमुख उत्पादक हैं, लेकिन युद्ध की वजह से दोनों देश गेहूँ का निर्यात नहीं कर सके थे। इस वजह से दुनिया के कई देशों में खाद्य संकट गहरा गया था। हालाँकि तब भारतीय गेहूँ ने दुनिया की जरूरतों को पूरा किया था, लेकिन मौजूदा समय में बने हालातों में भारत ही गेहूँ की कमी के संकट का सामना कर रहा है। आलम यह है कि अगस्त के महीने में भारत का गेहूँ स्टॉक पिछले 14 सालों में सबसे निचले स्तर पर पहुँच गया है। हालाँकि केंद्र सरकार ने इस बीच स्पष्ट किया है कि घरेलू जरूरतों को पूरा करने के लिए फिलहाल भारत के पास गेहूँ का पर्याप्त स्टॉक है। असल में अंग्रेजी वेबसाइट लाइव मिंट ने अपनी एक रिपोर्ट में एफसीआई के हवाले से गेहूँ के स्टॉक के 14 साल में सबसे निचले स्तर पर पहुँचने की जानकारी दी है। रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि गेहूँ की मुद्रास्फीति 12 फीसद के करीब चल रही है। असल में लाइव मिंट ने पहले घरेलू जरूरतों को पूरा करने के लिए गेहूँ का आयात करने संबंधी रिपोर्ट प्रकाशित की थी। इस रिपोर्ट को ट्वीट करते हुए केंद्र सरकार के खाद्य और सार्वजनिक वितरण विभाग ने एक पोस्ट किया है, जिसमें विभाग ने कहा है कि सरकार विदेशों से गेहूँ आयात करने की फिलहाल कोई योजना नहीं बना रही है। पोस्ट में यह भी कहा गया है कि भारत के पास घरेलू जरूरतों को पूरा करने के लिए पर्याप्त मात्रा में स्टॉक है और भारतीय खाद्य निगम के पास जगन वितरण के लिए भी स्टॉक पर्याप्त मात्रा में है। असल में देश के अंदर गेहूँ के कम उत्पादन और गेहूँ के बड़े दामों को कम करने के लिए गेहूँ के आयात करने की सरकार की योजना को लेकर अटकलें लगाई जा रही थी। इस संबंध में ब्लूमबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया था, लेकिन फिलहाल सरकार ने इस दावे पर विराम लगा दिया है। समय से पहले अधिक गर्मी की वजह से इस बार गेहूँ की फसल पर असर पड़ा था। नतीजन गेहूँ के उत्पादन में तीन फीसद की कमी आई थी। केंद्रीय कृषि मंत्रालय की तरफ से जारी आंकड़ों के अनुसार पिछले साल के रबी सीजन में गेहूँ का उत्पादन 109 मिलियन मीट्रिक टन था, जबकि इस रबी सीजन में गेहूँ का उत्पादन 106 मिलियन मीट्रिक टन होने का अनुमान है। वहीं अमेरिकी खाद्य एजेंसी ने भारत में निन्यानवे मिलियन मीट्रिक टन गेहूँ के उत्पादन होने का अनुमान जारी किया है। Bureau report, market times TV.